Bundi. Bundi उत्तर पश्चिम भारत में राजस्थान राज्य के हाड़ौती क्षेत्र का एक शहर है और राजपूताना एजेंसी की पूर्व रियासत की राजधानी है। बूंदी जिले का नाम पूर्व रियासत के नाम पर रखा गया है। इतिहास। मुख्य लेख, History of Bundi. राज्य के बूंदी और भीलवाड़ा जिलों में 5000 से 2 लाख साल के पाषाण युग के उपकरण पाए गए थे। एक प्राचीन युग। बूंदी के आसपास का क्षेत्र स्पष्ट रूप से विभिन्न मूल निवासियों द्वारा बसा हुआ था, जिनमें से सबसे उल्लेखनीय तब Parihar rajput थे। बूंदी और इसी नाम की रियासत का नाम पूर्व चौहान राजा Hada Rao Devda के नाम पर रखा गया है। बूंदी को पहले Bunda-Ka-Nal के नाम से जाना जाता था, जिसका अर्थ है संकीर्ण मार्ग। Rao Deva Hara ने बाद में इस क्षेत्र पर शासन किया। 1342 ईस्वी से बूंदी पर कब्जा कर लिया और आसपास के क्षेत्र का नाम बदलकर Haravati या Haroti कर दिया। Hammir ने Devi Singh, एक Hara Chauhan Sardar को भैंस के प्रमुख महाराजा Hada Chauhan पर हमला करने और उससे उस राज्य का नियंत्रण छीनने के लिए पर्याप्त बल प्रदान किया। बूंदी को 1341 ईस्वी में Devi Singh ने जीत लिया था और इसके शासक मुख्य रूप से महाराजा बने रहे जब तक कि सम्राट अकबर ने मेवाड़ के साथ अपने संबंध तोड़ नहीं दिए। बूंदी 5 से 1544 ईस्वी में मुगल सम्राट के संपर्क में आता है, जब राजा राव सुरजन वहां शासन कर रहे होते हैं। राजा राव द्वारा रणथंभौर मार्च पचासी ई को मुगल सम्राट अकबर को सौंपने से पहले बूंदी मेवाड़ राज्य का एक जागीरदार राज्य था। बाद में बूंदी मुगल की सहायक नदी राज्य बन गई। राजा राव ने व्यापार के इतिहास में एक नए युग की शुरुआत की। अकबर ने उसे बूंदी और बनारस के पास कुछ जिले दिए। राव सुरजन की मृत्यु 1569 में Banaras C dot E dot at हुई थी। अकबर की मदद से उनके दूसरे बेटे राव भोज 1585 से 1607 ने उन्हें उत्तराधिकारी बनाया। उन्होंने अपने गुजरात अभियान में अकबर के साथ भाग लिया और इसकी उत्कृष्ट सेवा की सराहना में अकबर ने भोजबुर्ज के निर्माण की पेशकश की। 1607 में राव भोज की मृत्यु के बाद राव रतन नए राजा बने। उन्हें जहांगीर द्वारा सुरबुलंद राय और राम राज की उपाधि से सम्मानित किया गया था। 1624 ई में हारा राज्य को दो भागों में विभाजित किया गया था, बूंदी और कोटा। राव रतन को एक नई बस्ती रतनपुर मिली। बूंदी के इतिहास में उन्हें उनकी बहादुरी, दान और न्याय के लिए प्यार के लिए याद किया जाता है। राव छतरसाल ने 1631 ई में राव रतन का स्थान लिया। वह गोपीनाथ के सबसे बड़े पुत्र और राव रतन के पोते थे। उन्होंने शाहजहां के लिए कई लड़ाइयां लड़ी। छतरसल ने उत्तराधिकार के युद्ध के समय दारा शिकोह के लिए लड़ाई लड़ी। 1658 ईस्वी में अपने सबसे छोटे बेटे भरत सिंह के साथ धौलपुर के पास सामूगढ़ के युद्ध क्षेत्र में उनकी मृत्यु हो गई। वह अपने साहस और भक्ति के लिए राज्य के इतिहास में एक अमर नाम बने रहे। उन्होंने पाटन में केशव राव का मंदिर और बूंदी में छत्रमहल का निर्माण किया।
अनिरुद्ध सिंह का जन्म एक हज़ार छह सौ छियासठ ई एच में हुआ था। जब वह बूंदी के सिंहासन पर बैठे थे, तब वह केवल पंद्रह वर्ष के थे। राजकुमार मुअज्जम के अधीन उत्तर पश्चिम में तैनात अंबर राजा राजा बिशन सिंह के साथ अनिरुद्ध ने आ भरी और 1702 सी में उनकी मृत्यु हो गई। अनिरुद्ध सिंह के बाद उनके ज्येष्ठ पुत्र बुधा सिंह ने एक हज़ार सात सौ दो में गद्दी संभाली। बुद्ध सिंह ने जयपुर के युद्ध के मैदान में राजकुमार मुअज्जम की तरफ से लड़ाई लड़ी और उनकी जीत के बाद राव राजा की उपाधि राजकुमार मुअज्जम द्वारा उन्हें हस्तांतरित कर दी जाती है और उसे इनाम के रूप में कोटा राज्य भी दिया। बाद में राजकुमार मुअज्जम ने भीम सिंह को कोटा का नया शासक बनाया। जय सिंह दो जो उस समय जयपुर पर शासन कर रहा है, उसकी सेना ने बूंदी पर एक आश्चर्यजनक हमला किया और घरेलू झगड़े के रूप में बूढ़ा सिंह को गद्दी से उतार दिया और बूंदी को कम से कम चार बार प्राप्त किया और खो दिया। कम से कम चौदह वर्षों 1730 से चवालीस सी के लिए बूंदी सवाई जय सिंह पर निर्भर रहा। एक हज़ार सात सौ उनतालीस ई में एक कुंठित व्यक्ति के रूप में बुद्ध सिंह की मृत्यु हो गई। बुद्ध सिंह के पुत्र उम्मेद सिंह हरों के सबसे बहादुर लोगों में से एक थे। उन्होंने कोटा, जयपुर और मराठा के खिलाफ अपने राज्य के लिए लड़ाई लड़ी, लेकिन लड़ाई हार गए। 1748 ई में राजा ईश्वरी सिंह ने उन्हें बूंदी के शासक के रूप में मान्यता दी। उम्मद ने आ भरी और अपनी सारी शक्ति अपने बेटे के पक्ष में सौंप दी और एक भिक्षु बन गए। उम्मेद सिंह कला के एक महान संरक्षक थे और उन्होंने बूंदी में प्रसिद्ध चित्रशाला या आर्ट गैलरी का निर्माण किया। 1804 ई में उनकी मृत्यु हो गई और उनके बेटे अरिजीत सिंह 1771 से तिहत्तर सी और बाद में उनके पोते बिशन सिंह ने बूंदी पर शासन किया 1773 से 1821 सी। 1818 सी में कि बूंदी अंग्रेजों के अधीन आता है और बिशन सिंह अंग्रेजों का वफादार दोस्त बन जाता है। उन्होंने पिंडारियों के खिलाफ युद्ध में अंग्रेजों को अपनी सेवा प्रदान की। वह एक शक्तिशाली शिकारी था और कहा जाता है कि उसने लगभग सौ शेरों, बाघों और असंख्य सुअरों को मार डाला था। राम सिंह ने बिशन सिंह से बूंदी का स्थान लिया। उन्हें एक महान पंडित और सख्त हिंदू रूढ़िवादी के धार्मिक व्यक्ति के रूप में जाना जाता था। 1950 में राजस्थान के सभी छोटे राज्यों का वर्तमान राज्य में विलय हो गया और इसने बूंदी को राजस्थान का वर्तमान राज्य बना दिया। और भौगोलिक क्षेत्र। बूंदी शहर उत्तर और पूर्वी देशांतर के बीच राजस्थान के दक्षिण पूर्व में स्थित है। जिले की पूर्व से पश्चिम तक लंबाई लगभग 110 किलोमीटर है और यह उत्तर से दक्षिण तक लगभग 104 किलोमीटर है। बूंदी टोंक जिले के उत्तर में और भीलवाड़ा के पश्चिम में और चित्तौड़गढ़ जिले के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। चंबल नदी पूर्वी सीमाएं बनाती है, बूंदी और कोटा क्षेत्रों को अलग करती है। बूंदी का दक्षिणी भाग भीलवाड़ा और कोटा के बीच एक कील बनाता है और चित्तौड़गढ़ जिले को भी छूता है। जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल पाँच आठ एक नौ तीन आठ हेक्टेयर है। जनसांख्यिकी 2011 की भारतीय जनगणना के अनुसार सात बूंदी की आबादी एक लाख तीन हजार दो सौ छियासी थी। पुरुषों ने बावन परसेंट आबादी का गठन किया, जबकि महिलाओं ने अड़तालीस परसेंट बनाया। बूंदी की औसत साक्षरता दर बयासी परसेंट थी, जो राष्ट्रीय औसत तिहत्तर परसेंट से अधिक थी, जिसमें पुरुष साक्षरता नवासी दशमलव सात सात परसेंट और महिला साक्षरता तिहत्तर दशमलव सात सात परसेंट थी। बारह परसेंट आबादी छह साल से कम उम्र की थी।
ऐतिहासिक स्थल सम, तारागढ़ किला सम, लकड़ी की पहाड़ियों पर खड़ा सफेद किला राजस्थान का सबसे खूबसूरत किला है। किले का निर्माण 1345 ईस्वी में किया गया था और इसका एक विशाल प्रवेश द्वार है। किले के अंदर बुर्ज नामक एक विशाल युद्ध और ठोस चट्टान से उकेरा गया एक बड़ा जलाशय देखा जा सकता है। बूंदी पैलेस पहाड़ियों के ऊपर तारागढ़ किले से सटी अद्भुत संरचना जगह की असाधारण शिल्प कौशल को प्रदर्शित करती है। चित्रशाला बूंदी महल का हिस्सा है और इसमें कृष्ण की कहानी को दर्शाने वाले लघु रंगीन भित्ति चित्रों को प्रदर्शित करने वाला मंडप शामिल है। छत्तर महल तक एक खड़ी रास्ते से पहुंचा जा सकता है। महल में नौबत खाना, एक प्राचीन पानी की घड़ी के साथ एक हजारी पोल और दीवाने आम, लाल किला है। रतन दौलत इस उल्लेखनीय संरचना में नौ घोड़े हैं और एक हटिया पोल का निर्माण राव राजा रतन सिंह ने किया था। चौरासी स्तंभों वाले सेनोटाफ शिवलिंगम के साथ स्मारकों में चौरासी स्तंभों के साथ एक शानदार स्मारक राव अनिरुद्ध द्वारा बनाया गया था। नवल सागर इस कृत्रिम झील के केंद्र में पानी के आर्य देवता वरुण को समर्पित एक आधा जलमग्न मंदिर है। बूंदी की संस्कृति बूंदी को पहले मीणाओं के गणराज्य के रूप में जाना जाता था, जिसे देव सिंह हारा ने जीत लिया था, जिन्होंने इसे एक स्वतंत्र राज्य के रूप में स्थापित किया था। बूंदी के अन्य गांवों में परिहार मीणा रहते थे। उस समय बूंदी का मुख्य व्यवसाय कृषि था। मीणा, गुर्जर, ब्राह्मण, वैश्य, अहीर और धाकर के अलावा मालीसन नैस भी बूंदी राज्य में रहते थे। राजस्थान अपनी कला और शिल्प के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए राजस्थान के अन्य राज्यों की तरह बूंदी भी धार्मिक विचारों, साहित्य, कला और लोक विद्या में समृद्ध है। बूंदी के शासक विष्णु के प्रति समर्पित है और हिंदू पंथों की पूजा करते हैं। बूंदी के लोग सृजन के स्रोत के रूप में महिला ऊर्जा का प्रतीक देवी के लिए बहुत समर्पित है। बूंदी में गणगौर, दिवाली, होली, तीज, दशहरा, अन्नकूट और रक्षाबंधन जैसे त्योहार मनाए जाते हैं। गणगौर और तीज का त्योहार बूंदी का महत्वपूर्ण और महत्वपूर्ण त्योहार माना जाता है। जैनियों के लिए महावीर जयंती और मुसलमानों के लिए मुहर्रम जैसे अन्य धार्मिक त्योहार भी बूंदी में लोकप्रिय है। इस क्षेत्र का मुख्य भाषा समूह राजस्थानी है, जिसमें हरौती और मेवाड़ी अधिक सामान्य भाषाओं में से हैं। बूंदी राज्य वास्तुकला और कला के क्षेत्र में भी समृद्ध है। छत्रमहल और चित्रशाला बूंदी की सबसे प्रसिद्ध इमारतों में से हैं। उनकी शैली और संरचना राजस्थानी और मुगल वास्तुकला का मिश्रण है। बूंदी पैलेस अपने विशिष्ट बूंदी शैली के भित्ति चित्रों के लिए जाना जाता है। घरों की बाहरी दीवारों को भी हाथियों, शेरों, सूरज, चंद्रमा और गणेश के सुंदर चित्रों से चित्रित किया गया है।